नमस्कार गुड आफ्टरनून आप सभी का स्वागत है स्वर मैं टाइमस में मैं हूँ सिधान तरपाइटी और आए नज़र डालते हैं इस वक्त की खास सुर्खियों पर निकाय चुनाओं में हार के बाद अकलेश का बीजेपी पर निशाना बोले भाचपाने की बेमानी सारी हदें पार की दिल्ली एंसियार के मौसम में अचानक बदलाव आसमान से पसरी धूल की चादर करनाट का सीएम पत के लिए माथा 25 जारी शिपकमार दिल्ली पहुँचे खरगे के आवास पर राहुल गांदी भी मौजूद मारास्ट में तमकेश और मंदिर में दूसरे धर्म के लोगों के जबरन गुसने का मामला सरकार ने जांच के लिए बनाई सीट आरजेडी विदायक के ठेकाने पर सीबी आई की चापे मारी पतना और भोजपुर पहुँची टीम घर के बाहर आरजेडी समर्तकों की भीड पीम ने 70,000 विवाओं को अपॉंट्मेंट लेटर दिया बोले हमने सरकारी भरती प्रक्रिया को आसान बनाया रष्टा चार और भाई भती जावाद खत्म हुआ दिल्ली जाते वक्त डीके बोले काबिल हूँ तो जिम्मेदारी मिलेगी पार्टी माहर जरूवत पूरी करती है ना धोका दूँगा और ना ब्लेकमेल करूँगा श्राइस्ता गुड़ू अस्ताबिर के खिलाफ लुकाउट नोटिस जारी 81 दिनों से तीनों फरार हैं आठ राज्यों में छापे मारी अविदेश भागने की आशंका मोका तूफान का असर बंगाल में 9 लोगों की मौत मिजोरम में 236 घरों को नुकसान हुआ 84 किलोमीटर पती घंटे की हवा चबी फ्लाइट्स की गई डाइवाइट महराष्ट में अजित पवार का दावा नहीं गिरेगी शिंदे सरकार NCP नेता बोले 16 विधायकों के आयोगी होने के बाद भी शिंदे फढणवी सरकार के पास भाउमत मरीपुर में 12 दिन बाद भी हिंसा जारी शिवरों में मौजूद ग्रामीट बोले हत्यार दें हम खुद निपट लेंगे मेते ही बोले NRC लागू करें साउध दिली के स्कूल में बंप की धंकी पुलिस ने स्कूल खाली कराकर तलाशी ली कुछ नहीं मिला दो महीने में तीसरी ऐसी घटना जमू मेडिकल कॉलेज में दा केरला स्टोरी को लेकर हुई मारपीट एक स्टुएंट घायल होस्टल के दस स्टुएंट्स को दो महीने के लिए किया गया सस्पेंट निशे की खिलाफ जंग में नौसेना की बड़ी कामियाबी जब्त की गई 12,000 करोड की मैत म्यामार इस जानलेवा ड्रक का हम अब कच्चो तेल पर नहीं लगेगा कोई विंट्फॉल टेक्स पेट्रॉल डीजल और ATF पर भी जीरो टेक्स ये कटोती 16 मैई से हुई है लालो गैलोट समर तक मंत्री विदायकों का पाइलेट पर पलेटवार डूडी बोले पाइलेट के तीनों मुद्दे गलत मंत्रीन का सरकार रिपीट नहीं होगी इसकी सुपारी लिए दस दिन के दोरे पर अमेरिका जाएंगे राहूल गांदी 5000 प्रवासी भारतियों से मिलकर नियू और्क में करेंगे रहली करनाटक के सीम सिद्धा रमया ही बनेंगे साम तक एलान सरकार बनाने का भी फॉर्मूला हो चुका है ताए कुछ देर में डीके सिद्धा रमया की सोनिया राहूल से मुलाकार पाकिस्तान में चीफ जस्टिस से स्तीफे की मांग मरियम नवास बोली सुप्रीम कोर्ट इमानदारी नहीं इमरानदारी दिखा रहा देश-परदेश की तमाम बड़ी खबरों से अपडेट रहनी के लिए जुड़े र टेम्स के साथ इस वीडियो को लाइक करें शेयर करें साथी साथ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें